Welcome to BeDigital. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे uttarakhand में चार धाम यात्रा रजिस्ट्रेशन किस तरीके से आप ऑनलाइन कर सकते हैं, किस तरीके से आप अपनी यात्रा को मैनेज कर सकते हैं। इसके लिए आपको uttarakhand tourism dot G O V dot in के वेबसाइट पर आना होगा। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे टैब्स है, इस पर आप क्लिक करके और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप मैनेज करना चाहते हैं या ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो चार धाम रजिस्ट्रेशन का एक टैब ऊपर सामने दिखाई देगा। उस पर आपको रजिस्ट्रेशन वाले टैब में क्लिक करना होगा और क्लिक करने के साथ ही आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन और लॉगिन का एक ऑप्शन आएगा। सबसे पहले आपको registered yourself here for Chardham and Hemkund, तो चारधाम और हेमकुंड की जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे सबसे पहले आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, टूर ऑपरेटर, इंडिविजुअल और फैमिली। यदि आप कोई ट्रैवल एजेंसी है टूर ऑपरेटर सेलेक्ट करेंगे और उस समय आपको टूर, टूर कंपनी नेम और जीएसटी नंबर भी चाहिए होगा इसके लिए। यदि आप इंडिविजुअल के रूप में अपने आप को रजिस्टर करना चाहते हैं व्यक्तिगत रूप में, तो यहाँ पे आपको व्यक्तिगत सेलेक्ट करना है। और फिर फैमिली के रूप में करना चाहते हैं टूर, तो फैमिली भी यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड जो है छः डिजिट का हो सकता है, जो अल्फा न्यूमेरिक हो सकता है। दो बार यहाँ कंफर्म करेंगे, उसके बाद साइन अप वाले ऑप्शन में क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आपको उस ओटीपी को नोट करना है और ओटीपी नोट करने के बाद आपको यहाँ पे पेज को नीचे स्क्रॉल करना होगा और ओटीपी को यहाँ पे लिखने के बाद वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना होगा। ओटीपी वेरीफाई होने के बाद कुछ इस तरीके का पॉपअप मैसेज आएगा, congratulation OTP verified and you are registered successfully, now you can log in in the portal. अब आपको ओके बटन पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने लॉगिन का एक ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन ऑप्शन को थोड़ा पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ मोबाइल नंबर फिल करना होगा, जिस मोबाइल नंबर को आपने रजिस्टर करते हुए दिया होगा। उसके बाद पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया था, फिर कैप्चा कोड यहाँ फिल करके साइन इन वाले ऑप्शन में टैप करना होगा। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ डैशबोर्ड नेविगेशन का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पे यात्रा योजना बनाए एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। उसके बाद यात्रा पंजीकरण करे वाले ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आप यात्रा योजना बनाए क्रिएट मैनेज टूर इन्फो में आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के साथ ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दोबारा से आपको दिखाई देगा, जिसमें आप देख सकते हैं ऐड योर टूर का एक ऑप्शन मिलेगा आपको। यहाँ पे ऐड योर टूर वाले ऑप्शन पे आपको दोबारा टाइप करना होगा या टैप करना होगा। टैप करने के साथ ही आपके सामने दोबारा से इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे प्लान योर टूर का ऑप्शन आएगा। सेलेक्ट लैंग्वेज कर सकते हैं यहाँ पे, जिस भी लैंग्वेज में आप फॉर्म को फिल करना चाहते हैं। उसके बाद select your type, select tour type, यहाँ पे चार धाम रिलीजियस दिखाई देगा। यहाँ से आप इसको स्क्रॉल भी कर सकते हैं। और उसके बाद select your duration, date of entering and leaving into state. तो यहाँ पे आपको जैसे टैप करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे दो कैलेंडर आपको दिखाई देंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले कैलेंडर की, जो लेफ्ट हैंड साइड में है। यहाँ पे आपको वो वाला डेट सेलेक्ट करना है जिस दिन आप हरिद्वार में एंटर करेंगे। जैसे मान लीजिए आप एक तारीख को, एक फरवरी या एक मार्च को जो है एंटर करना चाहते हैं, तो एक तारीख यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे, एक मार्च। और राइट हैंड साइड में जो कैलेंडर है यहाँ पे आपको वो डेट सेलेक्ट करना है जिस दिन आप हरिद्वार से चार धाम या जो भी आप यात्रा करना चाहते हैं, जो दो धाम का यात्रा करना चाहते हैं या एक धाम का यात्रा करना चाहते हैं, तो जिस दिन आप अपने यात्रा करने के बाद हरिद्वार से एग्जिट करेंगे वो वाला डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। जैसे हम यहाँ बाईस सेलेक्ट कर दे रहे हैं। उसके बाद आपको पेज को स्क्रॉल करना होगा और अप्लाई बटन पर क्लिक करना होगा। उदाहरण के लिए आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे जो पच्चीस चार दो हज़ार तेईस सेलेक्ट किया गया डेट, इसके आधार पर हरिद्वार में हम पच्चीस चार दो हज़ार तेईस को एंटर करेंगे और चौबीस पाँच दो हज़ार तेईस को हरिद्वार से एग्जिट कर जाएंगे। इसके दौरान यदि आप चेक एबिलिटी देखना चाहते हैं कि किस किस धाम में जो है सीटें अवेलेबल है, तो अवेलेबल स्लॉट आपको यहाँ दिखाई देंगे। जो रेड वाले बटन आपको दिखाई दे रहे होंगे ये सीटें फुल हो चुकी है, और जो ग्रीन वाले टैब है वहाँ पे जो है सीटें अभी भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी। जैसे बद्रीनाथ केदारनाथ में कुछ सीटें अभी बची हुई है, तो ये काफ़ी जल्दी ये स्लॉट्स फुल हो जा रही है। तो यहाँ से आप अपने अवेलेबल स्लॉट्स को यहाँ देख सकते हैं और अपनी यात्रा को यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। फिर आपको ऊपर एक रेड का कट वाला ऑप्शन मिलेगा, उसको आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद नंबर ऑफ टूरिस्ट आपको यहाँ सेलेक्ट करना होगा कि टूरिस्ट के रूप में आप यहाँ पे कितने कैंडिडेट जाना चाह रहे हैं, सिंगल है या फिर दो कैंडिडेट आप जाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे उसको सेलेक्ट कर लेंगे। मोड ऑफ ट्रेवल धाम आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा कि किस मोड से आप ट्रेवल करना चाहते हैं, रोड से, हेलीकॉप्टर से या वॉकिंग से। इसके बाद आपको पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, प्लान योर डेस्टिनेशन, कहाँ पे आप सबसे पहले जाना चाहते हैं, तो यहाँ पे फिलहाल दो ही टैब आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, बद्रीनाथ केदारनाथ। तो जिस भी हिसाब से जो ये आपके डेट के अनुसार जो भी आप सेलेक्ट करेंगे उसके हिसाब से आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आपको उसको सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद सेलेक्ट डेट ऑफ टूर आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद सेव वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा ऐड न्यू टूर, आप यहाँ पे ऐड न्यू टूर भी यहाँ कर सकते हैं। उसके बाद आपको फुल नेम यहाँ मेंशन करना होगा, मैंडेटरी है ये, एज आपको मेंशन करना होगा, जेंडर मेंशन करना होगा, उसके बाद मोबाइल नंबर अपना देना होगा और उसके बाद email address, enter your Aadhaar card number भी देना यहाँ अनिवार्य है। कंट्री आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद एड्रेस आपको यहाँ परमानेंट एड्रेस यहाँ पे टाइप करना होगा। उसके बाद सिटी सेलेक्ट करेंगे, डिस्ट्रिक्ट नेम सेलेक्ट करेंगे, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, यदि ये फॉरनर है तो उसके हिसाब से आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना होगा, जिस भी स्टेट से आपका जो होम स्टेट है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। उसके नीचे जो है emergency contact person, mobile number and relation who is not travelling with you. यहाँ पे कॉन्टैक्ट पर्सन में आपको एक इमरजेंसी के लिए एक कॉन्टैक्ट पर्सन का आपको यहाँ नेम मेंशन करना होगा जो आपके साथ यात्रा पे ना हो। उसके बाद उसका नंबर आपको यहाँ मेंशन करना होगा, ये इमरजेंसी के लिए है जो सरकार के पास रिकॉर्ड के तौर पर रहेगा। Contact person relation, contact person का जो रिलेशन है वो आपका फ्रेंड, स्पाउस, आंटी, अदर या फिर अंकल, सिस्टर, कुछ भी यहाँ पे हो सकता है, किसी का भी आप यहाँ पे नंबर मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद select if are you are doctor, यदि आप एक डॉक्टर है तो I am doctor पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज इसको छोड़ देंगे। Mode of travel for the Dham, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपको, जैसे टैक्सी से आप करना चाहते हैं या फिर टू व्हीलर है या प्राइवेट कार है, मिनी बस है, तो जिस भी जिससे भी आप अपना यात्रा करना चाहते हैं तो उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सेलेक्ट मेडिकल कंडीशन, यदि आप इसमें से किसी भी डिसीज से पीड़ित है तो इसको सेलेक्ट कर लेंगे, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं। ड्राइवर्स नेम्स, जो जो भी ड्राइवर्स का नेम होगा, यदि आप खुद ड्राइव कर रहे हैं तो अपना नाम यहाँ मेंशन कर सकते हैं। व्हीकल्स नंबर आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद अपलोड पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा, ये फोटो अपलोड करना अनिवार्य है। उसके बाद टेक प्रोफाइल पिक्चर भी आप यहाँ से अपना कैमरे को स्टार्ट करके आप यहाँ पे टेक प्रोफाइल पिक्चर भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। सेलेक्ट आइडेंटिटी प्रूफ के रूप में आपको यहाँ आइडेंटिटी प्रूफ के रूप में Aadhaar card, PAN card, passport या वोटर आईडी कार्ड में से कुछ भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको ये अपलोड भी करना होगा, अपलोड आइडेंटिटी प्रूफ के रूप में उसी को आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे या फिर उसका फोटो भी आप यहाँ ले सकते हैं। उसके बाद are you COVID nineteen vaccination, यदि आपके वैक्सीनेट है पर्सन है तो यहाँ पे चेक बॉक्स लगा देंगे। उस कंडीशन में आपको एक रेफरेंस आईडी नंबर भी यहाँ पे लिखना होगा, जो कि वैक्सीन का जो सर्टिफिकेट आप डाउनलोड करते हैं उसमें लिखा होता है। यदि ये नहीं है आपके पास तो उसको आप छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद सेव एंड ऐड मोर पे भी क्लिक कर सकते हैं और यदि जो पर्सन है उसको जोड़ने के लिए। उसके बाद यदि आप और यदि पिलग्रिम्स को यहाँ जोड़ना चाहते हैं तो ऐड मोर वन पिलग्रिम्स यहाँ पे इसकी सहायता से एक और पिलग्रिम्स को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यदि आपको ये नहीं करना है तो फिनिश वाले ऑप्शन पे आप टैप कर सकते हैं। करने के बाद यदि टेक्निकली रूप से फॉर्म सबमिट नहीं हो पाता तो आप दोबारा से लॉग आउट हो जाएंगे, फिर आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। जो भी आपने डिटेल भरी थी वो एक उसका पेज आपको यहाँ पे इस तरीके से दिखाई देगा और नीचे आपको एक पेन बना हुआ दिखाई देगा। उस पेन पे ये एडिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के साथ ही जो इनकम्प्लीट फॉर्म आपका था वो दोबारा से ओपन हो जाएगा। उसके बाद यदि आपने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया तो आपके सामने टूर अपडेटेड सक्सेसफुली का एक पॉपअप मैसेज आएगा, आपको ओके बटन पे टैप करना होगा। रजिस्ट्रेशन पूरा होने के बाद कुछ इस तरीके से पॉपअप मैसेज आएगा, pilgrim added successfully, please download yatra registration letter now. आपको ओके बटन पर टैप करना होगा। पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको रजिस्ट्रेशन लेटर पीडीएफ के रूप में डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। इस पर क्लिक करके आप रजिस्ट्रेशन लेटर को डाउनलोड कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन लेटर कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। इसको आप प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर आपको इसको किसी को भी दिखा सकते हैं। अब बात करते हैं यदि आपने यात्रा के लिए जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है फिल कर दिया है लेकिन आपको उसमें कुछ संशोधन करना है तो आपको दोबारा से लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरीके से पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पे ऐड या मैनेज का एक बटन आपको दिखाई देगा, इस पर आपको दोबारा से टैप करना होगा। टैप करने के बाद आपको डाउनलोड पीडीएफ के ऊपर एक पेन बना हुआ दिखाई देगा। इस पेन वाले बटन पर या एडिट वाले बटन पर आपको दोबारा से क्लिक करना होगा। उसके बाद आप अपने अकॉर्डिंग ऐड न्यू टूर के बटन के क्लिक करके अपने टूर को दोबारा से एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद पेज के नीचे आपको एक अपडेट ऑप्शन मिलेगा। अपडेट बटन पर क्लिक करके आप अपनी यात्रा या टूर को यहाँ पे अपडेट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई और जानकारी आपको चाहिए तो हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टेलीग्राम का संपर्क शुद्ध मिल जाएगा, उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद।